Hello and welcome on Zone Tech digital platform. आज आपका पेपर था ELECTRICAL का and today we will discuss answer key solution of that question paper. आज आपका जो क्वेश्चन पेपर था वो थोड़ा सा मॉडरेट टाइप का था, इससे ज़्यादा इजी भी नहीं कह सकते और टफ भी नहीं कह सकते। जो पिछला जो आपका बैक कल, कल का जो लास्ट ईयर का जो लास्ट डे का जो पेपर था प्रीवियस डे का, उसका कंपैरिजन इसके साथ करें तो लगभग ये डिफिकल्टी लेवल सेम है इसकी। दूसरी बात, यहाँ पे जो आंसर की आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो 99% आपको ऑथेंटिक रहेगी। जो भी बोर्ड आंसर की बनाएगा तो लगभग उसके साथ यहाँ मैच होगी। फर्स्ट स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन से। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन आज आपके जो पेपर का वो है राजस्थान हिस्ट्री से। This question refers to Rajasthan history. Question है इसके अंदर mention the Matsya Janpad is found firstly in the. Matsya Janpad के बारे में पूछा गया है कि यहाँ पे मत्स्य जनपद का उल्लेख किसके अंदर मिल रहा है। आपके पास चार ऑप्शन है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ये क्वेश्चन है आपके राजस्थान हिस्ट्री से संबंधित, जहां आपने देखा होगा एंशिएंट जो आपके सोर्सेज हैं हिस्ट्री के, वहां से रेफर्स है और आपको यहाँ राइट आंसर इसका करना था ऋग्वेद। ऋग्वेद के अंदर ये आपको मत्स्य जनपद का उल्लेख वहां पे मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, who among the following governors of Rajasthan died while in the office. यानी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है राजस्थान पॉलिटी से, और मैंने आपसे कहा भी था governor is the very important topic in this polity session. आपका जो गवर्नर, राज्यपाल से संबंधित जितने भी अनुच्छेद हैं, राज्यपाल का जो टर्म है, उनका रेजिग्नेशन है, आपको ये बताया गया था, मैंने क्लास में ऑफलाइन में भी बताया था, और जितने भी ऑनलाइन पैटर्न हमारे बीसीटीयू के चले हैं उसके अंदर भी ये मैंने बताया था, और आपको कहा ही था अगर आप मुख्यमंत्री भले ही छोड़ दो, चीफ मिनिस्टर, बाकी गवर्नर को आपको याद रखना ही है। तो ये क्वेश्चन आपके गवर्नर से है और ये बिल्कुल सिंपल बेसिक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ऐसे हैं जब आप राजस्थान पॉलिटी स्टार्ट करते हो तो अगर आप गवर्नर के बारे में पढ़ोगे तो ये फैक्चुअल डेटा है, ये आपको याद होगा ही और आपने राइट भी किया होगा आज के एग्जाम में। तो यहाँ पे आपका जिनका मृत्यु हुई कार्यकाल के दौरान, तो ये आपके श्री दरबारा सिंह, श्री निर्मल चंद्र जैन और श्री शैलेंद्र कुमार। तो ऑप्शन नंबर जो वन टू थ्री है सी के अंदर, ये इसका राइट आंसर होगा, कैलाशपति मिश्र इसके अंदर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। Question number three, this question refers to Rajasthan art and culture. In which topic we had discuss about different types of well, palace and umbrellas. यानी ये जो आपका जो क्वेश्चन है राजस्थान की कला साहित्य है, वहां से लिया गया है, संस्कृति कला, और वहां पे जो पर्टिकुलर आपने पढ़े भी होंगे और ऑफलाइन क्लासेस में, ऑनलाइन क्लासेस में डिफरेंट टाइप के पैलेस, पैलेस के साथ जो छतरियां, अम्ब्रेलास जो पड़ी थी, और इन सब के बारे में मैंने आपको क्लास में भी बताया था, और ये अलग से मैंने आई थिंक थर्टी थर्टी फाइव आपको लिखवाए भी थे, तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है ये। तो राइट इसका आंसर क्या रहेगा? चांद बावड़ी है आभानेरी, ये तो बिल्कुल सही है, चांद बावड़ी आपके आभानेरी दौसा के अंदर है।
और आप जानते हैं जो प्रतिहारकालीन जो शासक थे, रूरल ऑफ प्रतिहार निकुंभ, इन्होंने निकुंभ जो शासक थे चांद, इन्होंने इसका निर्माण किया था। तो चांद बावड़ी आपका आभानेरी है वो करेक्टली मैच्ड है इसके अंदर, ऑप्शन नंबर वन। अब इसकी थोड़ी बात करते हैं, झाली बाव ये जो है ये आपके आती है नौ लखा बावड़ी और त्रिमुखी बावड़ी। ये त्रिमुखी बावड़ी तो आपके आ जाती है डूंगरपुर के अंदर, नौ लखा बावड़ी और झाली बाव, ये झाली बाव आपका आता है कुंभलगढ़ के अंदर। कुंभलगढ़ में आपने देखा होगा उड़ाना राजपूत की छतरी और वहीं पे ये झाली बाव आती है। त्रिमुखी आपकी आती है डूंगरपुर के अंदर। आपने सुना होगा राजा आस्करण की पत्नी प्रेमल देव ने, महारानी ने इसका निर्माण कराया था। तो इसका राइट आंसर आपको करना था चांद बावड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। मैंने आपसे बीसीटीक्यू के अंदर भी कहा था, ऑफलाइन क्लासेस में भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखवाए थे वहीं से मैक्सिमम क्वेश्चन आए। आप इसका बीसीटीक्यू के जितने भी सेशन हुए 15 टू 20, अगर उसके अंदर आप नोटिस करेंगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन है वहीं से पूछे गए, लगभग 90%। और जो ऑफलाइन क्लासेस में भी मैंने आपको फाइनल डे के अंदर स्ट्रेटेजी बताई थी, उस स्ट्रेटेजी के अंदर आप फिर से वो वीडियो देखना, अभी भी यूट्यूब पे है, उसके अंदर मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए थे राजस्थान से रिलेटेड, वहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है हर एग्जाम में, in the basis of previous year experience. तो आप देखेंगे वहीं से क्वेश्चन आया है मिनरल्स का, खनिज। खनिज के बारे में पूछा गया है which of one which one of following minerals and mine is not correctly matched. यहाँ पे पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा खनिज और खान सुमेलित नहीं है। अब यहाँ पे सीसा जस्ता, सीसा जस्ता है वो राजपुर दरीबा सही है। आपने एक नाम सुना होगा Hindustan zinc limited, H Z L. ये जो आपके मैक्सिमम इसके जो माइंस हैं वो राजसमंद के अंदर है, राजपुर दरीबा। उसके बाद आप भीलवाड़ा में देखेंगे, रामपुर आगुचा, ये आपने पढ़े होंगे मिनरल्स के अंदर। तो ये तो आपका सीसा जस्ता यहाँ पे राइट है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम लोह अयस्क वाली भी नहीं है कि जो आपका जो आयरन और है वो भी डाबला सिंघाना झुंझुनू के अंदर है, डाबला सिंघाना, और एक आता है खेतड़ी सिंघाना, वो तो आपके कॉपर के लिए और ये आपका आयरन और के लिए। तो ये दो ऑप्शन भी सही है। अब इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है आपकी ये तांबा लिलवानी और काला खूटा। बेसिकली ये जो मैग्नीज है, मैग्नीज आपको राजस्थान के जो सदर्न डिस्ट्रिक्ट है बांसवाड़ा, वहां पे आपको ज़्यादा मिलेगा ये मैग्नीज। जहाँ पे काला खूटा है, तलवाड़ा है, यहाँ पे आपको मैग्नीज का प्रोडक्शन है, एक्सकेवेशन ज़्यादा है। तो ये आपका मैग्नीज काला खूटा ये भी सही है। प्रॉब्लम आ रहा है आपकी तांबा, तांबा लिलवानी के अंदर नहीं है, लिलवानी के अंदर आपका होता है मैग्नीज। ये जो मैग्नीज है वो आपका लिलवानी के अंदर है, यहाँ पे आपको रॉन्ग करना था कॉपर, ये आपका रॉन्ग आंसर होगा फोर का। बाकी ये करेक्टली मैच्ड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवर से रिलेटेड, राजस्थान की जो नदियां हैं उससे संबंधित क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको पूछी है ट्रिब्यूटरीज, जो भी सहायक नदियां हैं वो पूछी गई हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है Wakal Meshwa and Hathimati are tributaries of. यहाँ पे पूछा है वाकल, मेशवा और हथमती की सहायक नदियां किसकी हैं, मेन रिवर कौन सी है और इसकी ट्रिब्यूटरीज कौन सी है। ये मैंने आपको बताया भी था कौन सी रिवर्स की ट्रिब्यूटरी लेफ्ट हैंड साइड पे आती, कौन सी राइट हैंड साइड पे आती, किसकी कहाँ पे मैच होती, कहाँ से इसका ओरिजिनेटेड है। पूरा रिवर वाले जो सेक्शन के अंदर ऑफलाइन क्लास के अंदर मैंने आपको डिटेल में बताया भी है। तो यहाँ पे जो हथमती, मेशवा और वाकल है ये आपका संबंध आएगा इसका, this refers to Sabarmati river, Sabarmati river से संबंधित है। Option number C is the right answer. Next move forward question number six. Question number six है this question refers to Rajasthan geography sub topic of wild life and forest. जो भी आपके वन्य जीव अभ्यारण्य और जो वाइल्ड लाइफ है वहां से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है और बेसिक क्वेश्चन है। एक लिस्ट है, आप देखेंगे अलग अलग सेंचुरी की और आप नेशनल पार्क राजस्थान के देखेंगे तो एक लिस्ट है, उस लिस्ट के अंदर की चीजें काफी एक सुपरफिशियल आपका पेपर रहा है। तो आप यहाँ देखेंगे कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है फुलवारी की नाल, दूसरा है केसरबाग, बस्सी और शेरगढ़। तो इसके अंदर आपकी जो फुलवारी की नाल है ये आंसर रॉन्ग है। बेसिकली फुलवारी की नाल आपकी आती है उदयपुर के अंदर, नॉट इन राजसमंद। बाकी सब करेक्टली मैच्ड है। शेरगढ़ बारह में, उसके बाद बस्सी चित्तौड़, केसरगढ़ धौलपुर, ये सब राइट है। बाकी जो फुलवारी की नाल राजसमंद है वो आपका सिक्स का रॉन्ग आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है पिजांट मूवमेंट से, जो भी आपका जो किसान आंदोलन रहा है उससे संबंधित आपका क्वेश्चन है ये। इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि जो शिलालेख हैं और प्रशस्ति उनके उत्कीर्णन वर्ष के सही जोड़े, यानी जो भी आपका इंस्क्रिप्शन है और उसका ईयर जब ये डेटेड हुआ था वहाँ के लिए आपसे पूछा गया कौन सा इसका मैच है। बेसिकली जो शिलालेख वगैरह थे इसका संबंध ये था कि जो तत्कालीन राजा महाराजा थे वो अपनी प्रशस्ति, अपनी यानी प्रेस्टीज के लिए हिस्ट्री में हमें याद रखा जाए उसके लिए यहाँ पे उत्कीर्ण कराते थे। और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग अलग जो राजा महाराजा थे उनके समय की वहाँ की धार्मिक, रिलीजियस, सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में वहाँ जानकारी मिलती है अलग अलग शिलालेख के साथ। शिलालेख यानी शिला मतलब स्टोन, पत्थर का होता है, उसके ऊपर उत्कीर्ण किया जाता है वहाँ की तत्कालीन स्थिति के बारे में बताने के लिए। तो यहाँ पे जो चिरवा इंस्क्रिप्शन है ये रॉन्ग आंसर है, तो आपको ये ध्यान रखना है। आपका बिजोलिया 1170 ये भी सही है, कुंभलगढ़ भी सही है। तो आपका जो बिजोलिया वाला आप देखिए और चिरवा देखिए किसके अंदर मैच हो रहा है, फर्स्ट सेकंड थ्री और सेकंड और थ्री। अब इसके अंदर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। आपने किया भी होगा आज के पेपर में, और ये जहां तक मैं मानता हूं सबसे टफेस्ट क्वेश्चन आज का, क्योंकि बिल्कुल फैक्चुअल है। अगर आप देख सकते हैं बताएं मुझे। मैक्सिमम स्टूडेंट का ये आ रहा है वन टू फोर, ये जो वन टू फोर है वो राइट आंसर है।
अचलेश्वर, चिर, अचलेश्वर, बिजोलिया और कुंभलगढ़। अचलेश्वर आप जानते हैं सिरोही के अंदर, उसके बाद आप बिजोलिया जानते हैं भीलवाड़ा, और यहाँ कुंभलगढ़ राजसमंद। ये इसके बारे में जो अभिलेख हैं, शिलालेख हैं, ये करेक्टली सही हैं। बाकी जो आपका चिरवा है वो गलत है। चिरवा का जो ईयर है, सन है, वो आपका आता है 1273, तो ये आपका रॉन्ग है चिरवा इंस्क्रिप्शन। तो राइट आंसर होगा 124। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, राजस्थान पॉलिटी। और आप जानते हैं ऑफलाइन क्लास के अंदर हमारा फर्स्ट टॉपिक ही यही था, स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, राज्य सूचना आयोग। इसके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। और यहाँ पे पूछा गया है राजस्थान राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया था, when was Rajasthan state information commission established, ये कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था। आपको पता है जब आरटीआई एक्ट आया था 2005 में, और उसके बाद राजस्थान के अंदर 18 अप्रैल 2006 के अंदर राजस्थान स्टेट इलेक्शन कमीशन का गठन हुआ था। राइट आंसर इसका आएगा 18 अप्रैल 2006। ये क्वेश्चन ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के अंदर भी है, जो कोचिंग की टेस्ट सीरीज है उसके अंदर भी है, और मल्टीपल आपसे पूछा गया है question. I think maximum student जो यहाँ जोन टेक के उन्होंने सही किया होगा इस क्वेश्चन को। 18 अप्रैल 2006 इसको याद रखना है आपको, राज्य सूचना आयोग। मैंने आपको बताया था वन प्लस टेन का स्ट्रक्चर होता है, थ्री इसके अंदर 365 का टेन्योर है जो भी पहले, और इसकी जो नियुक्ति गवर्नर करता है, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, एमडी कोरानी वगैरह। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे, Vindhyan escarpment are made of which type of rocks. Vindhya कगार की बात हो रही है, और ये आप जानते हैं जो हमारा हाड़ौती वाला एरिया है, सदर्न ईस्ट वाला, और वहां पे विंध्यन कगार है, और यहाँ पे किस प्रकार की रॉक्स मिल रही हैं, चट्टानें मिल रही हैं, ये तो आप जानते हैं जो हमारा ये विंध्यन कगार वाला एरिया है, विंध्यन स्कार्पलैंड है, ये जो स्कार्पलैंड वाला एरिया है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बिल्डिंग स्टोन्स हैं, आपने एक शब्द पढ़ते हैं बिल्डिंग स्टोन, बिल्डिंग स्टोन कहते हैं, ये यहाँ पे ज़्यादा मिलते हैं, इमारती पत्थर, और ये होते हैं सैंडस्टोन, बालू का पत्थर। ये जो सैंडस्टोन है ये आपको मिलेंगे विंध्यन कगार के अंदर। तो इसका राइट आंसर सी होगा, सैंडस्टोन, जो विंध्यन कगार जो हाड़ौती वाला एरिया उसके दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में यहाँ पे मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। बेसिकली क्या मैं जो आपको भी क्वेश्चन बता रहा हूँ वो थोड़ा फास्टली स्विफ्टली बता रहा हूँ, बिकॉज ऑफ आपके पास टाइम कम है, आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि आपने कौन सा राइट किया है। अनलेस कि मैं इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊं, डिटेल में समझाऊं, तो ये सेशन एक घंटे से हो गया, 1 आवर टू एक्सपांड हो जाएगा 2 टू 3 आवर्स, वो आपके लिए बेटर नहीं रहेगा। इसलिए मैं आपको शॉर्ट एंड वाइल बता रहा हूँ किस तरीके से आपने क्वेश्चन पेपर खुद ने वहाँ सॉल्व किया है और आप इसकी तरीके से मैच कर सकते हैं, और एक ही 99% आपके लिए परफेक्ट है, इसमें कोई इसके अंदर एरर नहीं मिलेगी। बाकी 1% तो बोर्ड भी कम से कम उसकी भी जो की है वो रिवाइज होती है। तो ये मैक्सिमम है कि आप इसके अंदर करेक्ट कीजिए क्या आपके सही क्वेश्चन बैठ रहे हैं।
नेक्स्ट है इसके अंदर क्वेश्चन नंबर टेन। ये आपका जो क्वेश्चन है वो राजस्थान के रिलीजियस मूवमेंट, राजस्थान का जो धार्मिक आंदोलन है उससे संबंधित है। Who was the saint who narrated the teaching of Dadu while discuss as bridegroom for the rest of his life? ये काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, यानी ये जो आपका पेपर है उसके अंदर आप थोड़ा हिस्ट्री के कुछ इंस्क्रिप्शन को छोड़ के अगर आप चलेंगे तो काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है। थोड़ा बहुत आपके हिस्ट्री के जो शिलालेख से संबंधित जो क्वेश्चन है वो थोड़े से डिफिकल्ट है, बाकी तो मैक्सिमम इसके अंदर जो ट्रेडिशनल क्वेश्चंस हैं जो बेसिकली जब स्टूडेंट पढ़ना स्टार्ट करता है तो वहाँ पे आपको ये इन चीज़ों से आप कम से कम जानते ही हैं इनको। तो यहाँ पे पूछा है जीवन भर दूल्हे के वेश में रहते हुए दादू के उपदेशों को बखान करने वाले संत कौन थे? अब बेसिक क्वेश्चन है, मैक्सिमम लोगों ने राइट किया होगा Rajjab ji. Rajjab ji discuss as bridegroom for rest of life. इन्होंने क्या, जब ये शादी वादी इनका चल रहा था मैरिज टाइम में, इन्होंने इनके उपदेश सुने और वहीं से फिर ये ब्राइड ग्रूम के वेश के अंदर, दूल्हे के वेश के अंदर इन्होंने स्टार्ट की अपनी जर्नी। नेक्स्ट बात करते हैं, Paryushan Parv is related to which community? Question number eleven. Paryushan Parv की बात हो रही है, बेसिक है और ये आपका जैन कम्युनिटी है उससे रिलेटेड है। Option number C is the right answer. Question number twelve है, this question refers to revolt of 1857. We had discussed in detail in class और, और बीसीटीक्यू फॉर्मेट। यानी आपके जो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित क्वेश्चन है इसको मैंने डिटेल में पढ़ा है आपको, और आपका जो online multiple choice question series चली थी उसके अंदर भी, कॉन्सेप्ट सीरीज के अंदर भी मैंने आपको बताया। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। बेसिकली आपका जो ये जीके वाला पोर्शन क्या है बहुत लिमिटेड है इन राजस्थान। अगर आप दूसरा सेंट्रल लेवल के एग्जाम देते हैं वहाँ इंडियन हिस्ट्री वगैरह है, उससे तो बहुत मच बेटर है कि आपके राजस्थान का ही पॉइंट है और आपको इतना ही इसके अंदर समअप कर लेना है। क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर का शासक कौन था? आप जानते ही हैं, ऑप्शन नंबर बी महाराजा तख्त सिंह। आपने देखा होगा युद्ध भी हुआ था इसके अंदर, काले गोरों का युद्ध, बिथोड़ा का युद्ध, तख्त सिंह, ओनार सिंह, मैक मेजन, ये आपने सब पढ़े क्लास के अंदर। तो इसका राइट आंसर होगा Maharaja Takht Singh. Right answer of question twelve. Let's move forward question number thirteen. The famous theatre director Shanta Gandhi was associate with which of following drama style? लोकनाट्य से संबंधित है और यहाँ आप देखिए ये जो क्वेश्चन है बहुत अपडेटेड क्वेश्चन है। यानी हमेशा क्या करते हैं स्टूडेंट, जो भी आपके लोकनाट्य हैं, जो फोक ड्रामा है उसके बारे में पढ़ लेते हैं, रम्मत है, ख्याल है, तुर्रा तुर्रा गलंगी जो भी है उसके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं क्या है, बट उसके जो मेन आर्टिस्ट हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं इस क्षेत्र के अंदर, योगदान देते हैं, उसके बारे में पढ़ते नहीं है। तो ये क्वेश्चन वहीं से है कि शांता गांधी का संबंध किस नाट्य शैली से, और इसका राइट आंसर है भवाई। भवाई थिएटर से संबंधित है शांता गांधी।
ये मुझे पता है मैक्सिमम स्टूडेंट का रॉन्ग आंसर गया होगा, क्योंकि यहाँ तक स्टूडेंट की अप्रोच आती नहीं है। वो देख लेते हैं ये पर्टिकुलर फोक ड्रामा है, फोक ड्रामा कहाँ से और इसका क्या मीनिंग है। अब भवाई के बारे में सबने पढ़ा होगा, ये गुजरात के जो बॉर्डर लाइन डिस्ट्रिक्ट हैं उदयपुर, मेवाड़, वहाँ का ये फेमस फोक ड्रामा है। उसके बाद इसके अंदर जसमा उड़न आपने पढ़ा होगा, बागोजी, ये सब पढ़ा होगा, बड़े शांता गांधी तक आप कोई आए नहीं होंगे। वैसे कुछ स्टूडेंट ने राइट भी किया होगा, वो काफ़ी उनको कॉन्ग्रेचुलेशन है। बाकी इसका राइट आंसर होगा भवाई। गवरी आप जानते हैं, स्वांग, रम्मत, ये तो आपने पढ़ भी रखा है। क्वेश्चन नंबर 14, ये वापिस शिलालेख से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर है the achievement of ruler of which dynasty are mention in Bijolia inscription. Bijolia शिलालेख के अंदर किस वंश के शासकों की उपलब्धियों का उल्लेख है? यहाँ पे अचीवमेंट, बेसिकली जब भी शिलालेख लिखते थे, मैंने प्रीवियसली आपको बताया कि जो भी यहाँ के रूलर थे, किंग थे, राजा महाराजा थे, वो क्या करते थे कि अपनी जो तत्कालीन स्थितियाँ हैं, जैसे वहाँ की धार्मिक स्थिति, रिलीजियस स्टेटस, उसके बाद इकोनॉमिक कंडीशन, उसके बाद सोशल कंडीशन, उसके बारे में यहाँ पे इनकी शिलालेखों से जानकारी मिलती है। और आपने ये भी देखा होगा जब आप मिडाइवल पढ़ते हैं इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर, तो वहाँ पे जैसे अकबर का जो मकबरा है, उसके बाद आप देखेंगे शेरशाह सूरी का मकबरा, इसमें कुछ रूलर तो ऐसे थे सल्तनत काल के अंदर जो जीते जी मकबरा बनाते थे। इनको ये नहीं पता था कि अगले वाला हमारा जो नेक्स्ट जनरेशन है वो हमारे याद में कुछ बनाए ना बनाए, अभी जीते जी इसको बना के ख़त्म करते हैं। यानी अपने हिस्ट्री में नाम हो, स्वर्णिम अक्षरों में गोल्डन डिजिट के अंदर नाम हो, उसके लिए खुद प्रयास करते थे। तो यही शिलालेख का संबंध भी यही है। और ये बिजोलिया शिलालेख के अंदर आप देखोगे तो राइट आंसर इसका चौहान। इसके जो रचयिता थे वो गुणभद्र थे, आपने पढ़ा होगा। और ये आपका टॉपिक है जो आपके राजस्थान हिस्ट्री का जो फर्स्ट पॉइंट है, सोर्सेज ऑफ राजस्थान हिस्ट्री, जिसके अंदर आपने कॉइन्स पढ़े होंगे, इंस्क्रिप्शंस पढ़े होंगे, ये आपका फर्स्ट टॉपिक है सिलेबस का, वहीं से क्वेश्चन है। इसके अंदर चौहान है और चौहान को बताया गया था, आपने पढ़ा होगा, वत्स गोत्रीय ब्राह्मण, चौहान के बारे में इसके बात की गई थी बिजोलिया के अंदर। क्वेश्चन नंबर 15 है, the first ropeway in the Rajasthan was started in which district. यहाँ पे बात हो रही है रोपवे। रोपवे आप समझते हैं कि जैसे कोई भी आप हिल पॉइंट है वहाँ से जो डाउन ग्राउंड लेवल है वहाँ के बीच में एक तरीके से रोपवे चलती है। इस रोपवे के बारे में बताया जा रहा है कि फर्स्ट कहाँ पे प्रारंभ की गई थी। Basically this question related to point number tenth Rajasthan tourism. Tourism वाला आपका जो पॉइंट है सिलेबस के अंदर, वहां से इसको लिया गया है रोपवे के लिए। तो रोपवे जो फर्स्ट हमारा स्टार्ट हुआ था वो हुआ था आपका सुंधा माता, ये आपका जालोर में। Option number B is the right answer, Jalore. ये फर्स्ट हुआ था 2006 के अंदर, फिर करणी माता, फिर सावित्री माता अजमेर पुष्कर, और अभी रिसेंटली हुआ है सामोद के अंदर, हनुमान जी हैं जयपुर, वहां के अंदर ये फोर्थ रोपवे भी स्टार्ट हुआ है। तो ये आपका है फर्स्ट रोपवे 2006 सुंधा माता इन जालोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, this question refers to peasant movement in Rajasthan. मैंने आपसे कहा था जो भी आपके किसान आंदोलन है और जनजातीय आंदोलन है, ट्राइबल्स मूवमेंट, इसके बारे में आपको पढ़ के जाना है, क्वेश्चन वहां से आते हैं। तो ये आपका पूछा गया है पिजांट मूवमेंट से ही ऊपरमाल पंच बोर्ड वाज फॉर्म, और मैंने आपसे कहा था कि जो विजय सिंह पथिक है इसको तो पढ़ के जाना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आना ही आना है कोई ना कोई राजस्थान हिस्ट्री के अगर पिजांट मूवमेंट से लेते हैं तो। तो इसका राइट आंसर आपका है ऊपरमाल पंच बोर्ड है वो विजय सिंह पथिक 1917। और इसके जो चेयरमैन बने थे या अध्यक्ष बने थे वो थे इसके अंदर मन्ना पटेल। बाकी इसका राइट आंसर ये है, ये आपके बनते हैं अध्यक्ष, बाकी राइट आंसर है Vijay Singh Pathik. This is right answer, option number D. Next question है 17। ये क्वेश्चन अभी मैंने ट्रांसपोर्ट इन राजस्थान पढ़ाया है बीसीटीयू के अंदर, उसके अंदर भी मैंने ये लास्ट टू डेज और थ्री डेज अगो इसके बारे में डिस्कशन किया है। तो ये आपका अगर देखेंगे ऑनलाइन में जिसने भी लास्ट सेशन देखा है ट्रांसपोर्ट इन राजस्थान वीडियो में, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन वहां से मिलेगा। अब जिन लोगों ने देखा उसका 100% राइट गया होगा क्वेश्चन। यहाँ पूछा है भारतीय रेल अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र, Indian railway research and training centre is situated in, और दिस क्वेश्चन ये आपका राइट आंसर इसका होगा पचपदरा, बाड़मेर के अंदर ये सेंटर है। और इसका एक दूसरा सेंटर उदयपुर में भी है, कंफ्यूजन वहां भी होता है, वो है जो वेस्टर्न जो इसका है वो आपका उदयपुर के अंदर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 है ये आपके जितने भी जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसके बारे में है कि अलग अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के टाइप्स क्या हैं, किस तरीके से इनके अलग अलग क्लासिफिकेशन है, इसके बारे में भी हमने पढ़ा है ऑनलाइन और ऑफलाइन। यहाँ पे पूछा गया है Ramjol is which type of folk musical instrument. मैंने आपसे पहले भी कहा था folk music, folk drama, folk songs are integral part of Rajasthan. This topic shouldn't be missed at all. ये टॉपिक आपको मिस नहीं करने थे, काफ़ी इनसे चीज़ें पूछी जाती हैं। तो ये आपका है फोक म्यूजिक कौन सा रहेगा, रमजोल। ये रमजोल आपके अंदर आते हैं ऑटोफोनिक के अंदर, ऑटोफोनिक ऑप्शन डी, या इसे हिंदी में कहा जाता है गणवाद्य, रमजोल होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गन। यानी इसके अंदर क्या अलग से घुंघरू लगे हुए होते हैं और ऑटोफोनिक आप समझते हैं मेटल से बने होते हैं, जब ये सामने से कॉलिजन होता है या टकराने पर इसके अंदर साउंड प्रोड्यूस होती है, इसलिए इसे कहा जाता है गणवाद्य।
और एरोफोनिक आप समझते हैं एयर जाने से सुशिर वाद्य होते हैं। उसके बाद कॉर्डोफोनिक, कॉर्डफोनिक मतलब क्या होता है, जो वायर्स होते हैं वहाँ से साउंड प्रोड्यूस होती है। और उसके बाद मेम्ब्रेनोफोनिक होता है, जैसे जो लेदर मेंडिंग होती है, ढोल वगैरह, इसके ऊपर ये होते हैं आपके अवनद्य वाद्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। अब ये क्वेश्चन जिसने भी सही किया होगा वो वाकई इन डिटेल स्टडी करके गया होगा राजस्थान पॉलिटी की। ये क्वेश्चन सही करना उस चीज़ को इंडिकेट करता है कि स्टूडेंट की डेप्थ स्टडी कितनी है, इन डिटेल स्टूडेंट ने कितना नॉलेज एक्वायर किया है। बेसिकली काफ़ी थोड़ा टफेस्ट क्वेश्चन रहा है इसके अंदर 19, ये मुझे भी लगा काफ़ी टफ क्वेश्चन इस पूरे सिलेबस ये पेपर के अंदर। एक ये फर्स्ट ये, और जो पहला क्वेश्चन था इंस्क्रिप्शन वाला शिलालेख के बारे में, वो थोड़े टफ क्वेश्चन थे। अब ये टफ क्वेश्चन इसलिए है कि अलग-अलग कमीशन के अलग-अलग रिपोर्ट है, उसके अंदर आपको राइटली इसको चूज करना है, राइट आंसर कौन सा है। आयोग जिसने राज्यपालों के लिए 5 वर्ष का एक निश्चित कार्यकाल की संस्तुति की, the commission which recommended for fixed 5 year term for governor, Rajamannar commission, Punchhi commission, Shah commission and Liberhan commission. यानी पूछा गया है कि राज्यपाल का जो टर्म है 5 साल, इसको फिक्स करने के लिए किस आयोग ने इसकी अनुशंसा या संस्तुति की। बेसिकली क्या है कि गवर्नर जो पद है या पोस्ट है हमेशा डिस्प्यूटेड पद रहता है सेंटर और स्टेट के बीच में। मैंने आपसे पढ़ा है भी, एक गवर्नर क्या होता है, एक तरीके से एजेंट ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, और यहाँ की जो भी कॉन्स्टिट्यूशन फेलियर होता है उसके बारे में ये सेंटर को बताता है और वहाँ से यहाँ पे प्रेसिडेंसी रूल लगता है। ये प्रैक्टिकल है, आपने देखा होगा डिफरेंट स्टेट के अंदर प्रेसिडेंसी रूल या राष्ट्रपति शासन लगने के संबंध में। दूसरी बात, ये जो राज्यपाल वाली समस्या एक यहाँ भी है कि इनके जो पदों के लिए 5 वर्ष के लिए निश्चित कार्यकाल की संस्तुति की थी, और ये संस्तुति की थी आपकी पुंछी कमीशन ने। मदन मोहन पुंछी आपने पढ़ा होगा। बेसिकली इंडियन पॉलिटी का क्वेश्चन है, राजस्थान पॉलिटी संबंधित होगा ही क्योंकि आपका गवर्नर है वो राजस्थान पॉलिटी के अंदर है, बट इन डिटेल इन चीज़ों को इंडियन पॉलिटी कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा पढ़ा जाता है। तो पुंछी कमीशन ने इसका संस्तुति किया है, तो राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। अब ये काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, जहां भी आप राजस्थान ज्योग्राफी पढ़ते हैं, पढ़ना स्टार्ट करते हैं, जब आपका पहला दिन होता है, फर्स्ट चैप्टर आप पढ़ते हैं, उसके अंदर आपसे फर्स्ट टॉपिक उसके ऊपर लिखा हुआ होगा extension of Rajasthan, location and extension of Rajasthan, यानी राजस्थान की अवस्थिति एवं विस्तार। आप हिंदी में इसको पढ़ा होगा आपने। तो यू हैव फाइंड कि वहां पे सबसे पहले इसका एक्सपेंशन देखा जाता है, नॉर्थ टू साउथ कितना है और ईस्ट टू वेस्ट कितना है, बस यही इसका आंसर है। इसमें आप माइनस कर दोगे नॉर्थ टू साउथ यानी गंगानगर से बांसवाड़ा के बीच में कितनी डिस्टेंस है, और ईस्ट टू वेस्ट जो सिलाना से हमारा कटरा है वहां से कितनी डिफरेंस है। तो आप जानते हैं 826 और 869। अब इसको माइनस कर दोगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा 826 और 869। ये आपका हो गया 826 किलोमीटर और ये 869। अब इसको माइनस करोगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा 43। ये थोड़ा लॉजिकल रीजनिंग वाला है, आपने थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, मेंटल एक्सरसाइज करोगे तो राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर होगा option number D, 43 kilometre. Next question है ज्योग्राफी से related, the highest plateau of Rajasthan is, Rajasthan का सर्वोच्च पठार कौन सा है? अब यहाँ पे पठार की बात कर रहे हैं तो वन लाइनर क्वेश्चन है, ये जो चीजें हैं राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर वन लाइनर है, इसको आप कॉन्सेप्चुअल ज्यादा नहीं है, फैक्चुअल है, इसको आपने याद किया होगा। और राजस्थान को जो उच्चतम पठार है, हाईएस्ट प्लेटू है, वो है उड़िया प्लेटू, और ये आपका आता है सिरोही के अंदर। आपने यहाँ गुरु शिखर देखा होगा, उसके नीचे ही है यहाँ पे ये उड़िया का प्लेटू। ये लगभग 13-16 के लगभग में इसकी ऊंचाई है। भोराट आप जानते हैं, गोगुंदा कुंभलगढ़ वाला, मेसा का पठार आपको पता है, चित्तौड़गढ़ वाला, हाड़ौती जो हाड़ौती के एरिया के अंदर है। तो ये पठार के बेसिकली आपके लिए और भी थोड़ा इजी, अगर यहाँ पे पीक दे दी जाती, पीक मतलब जो पर्वत अलग अलग श्रृंखला है जैसे गुरु शिखर, जरगा, देलवाड़ा, ये दी जाती तो और आपसे मुश्किल हो जाता है इसको जमाना। इससे तो काफ़ी इजी है, आपसे प्लेटू पूछ लिया और प्लेटू भी काफ़ी इजी पूछा है कि हाईएस्ट प्लेटू, जिसे वन लाइनर में हम याद रखते हैं, जिस तरीके से सबसे लंबी नदी कौन सी जिसे याद रखते हैं, उसी तरीके से हाईएस्ट प्लेटू या सर्वोच्च पठार उड़िया पठार सिरोही यहाँ पे। दूसरी बात क्या है कि ये जो प्लेटू है ये आपका 1316 के अराउंड में, ये सबसे ऊंचा है। उसके बाद भोराट भी है, वो लगभग 1225 के समथिंग में, ये 960 मीटर के समथिंग में, ये अलग अलग इनकी हाइट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। मैंने आपसे कहा था इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट, इसको पढ़ के जाना, क्वेश्चन आएगा और यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बीसीटीयू के अंदर इन डिटेल कॉन्सेप्ट सीरीज के साथ समझाया है। मैं यहाँ तक समझता हूँ जो हमारे ऑनलाइन सेशंस रहे, ऑफलाइन तो ठीक है और ऑनलाइन, बेसिकली ऑनलाइन सेशन आपकी इस एग्जाम की स्ट्रेटेजी को फाइनलाइज करके ही बनाए थे कि लास्ट में आपका रिवीजन उस तरीके से हो कि क्वेश्चन वहां से पुटअप हो और आपका रिवीजन एक्सेल करे और आप अच्छी तरीके से क्वेश्चन को कर पाएं। अब ये इंदिरा गांधी वाला जो प्रोजेक्ट है इसके बारे में इन डिटेल मैंने वहां पे बताया, आपको समझा है। दूसरी बात, जिसने भी बीसीटी के सेशन पूरे देखे हैं उसके अराउंड मैक्सिमम 90% क्वेश्चन वहां से मिल जाएंगे। अगर आप इसको चेक इन करेंगे, 20 टू 23 वीडियोज हैं for English medium and Hindi medium, bilinguistic है, इस पैटर्न को आप देखेंगे तो 90% क्वेश्चन आपको वहां से फाइंड आउट हो सकते हैं। मैंने वहां लगभग बताया बहुत से क्वेश्चन। अब यहाँ पे बात करते हैं इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट के बारे में है। Which one of following lift canal project and drinking water availability area is not correctly matched. सबसे पहले आप हमेशा ध्यान रखें, अभी भी आपका कल का भी टुमारो भी पेपर है, हमेशा जो क्वेश्चन है उसको आप प्रॉपरली पढ़ें, रीड क्वेश्चन एंटायर प्रॉपरली। अगर आप पूरी क्वेश्चन को प्रॉपरली पढ़ेंगे तो आप राइट करेंगे। कभी कभी क्या इस नॉट के अंदर ही आप फंस जाते हैं, सुमेलित नहीं है, अब जो है उसको भी कर देते हो, नहीं है उसको छोड़ देते हो। कभी कभी क्या ओवर कॉन्फिडेंस आपके क्वेश्चन को गलत कर देता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो कल वाले स्टूडेंट हैं, कल वापस मैकेनिकल का पेपर है, तो आप थोड़ा समझिए कि जो क्वेश्चंस हैं उसको ढंग से एक बार पढ़ें।
पूरा प्रॉपरली तरीके से पढ़े कि वो आपसे डिमांड क्या कर रहा है, उस क्वेश्चन की थीम क्या है, आपसे पूछ क्या रहा है, फिर आप उसको सॉल्व करें। जल्दबाजी में आप गलत कर लेते हो और नेगेटिव है, और ये पूरा आपका सिलेक्शन है वो डिपेंड करता है आपकी एफिशिएंसी पे, आपकी कितना एफिशिएंट होके कम मिनिमम मार्किंग नेगेटिव मार्किंग करके आप चलते हैं, आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। यहाँ पे आपके लिए है कंवर सेन बीकानेर गंगानगर, तो ये तो आपका राइट है, कंवर सेन लिफ्ट है जो गंगानगर, जैसे यहाँ बीकानेर है, बीकानेर से गंगानगर तक ये लिफ्ट लाई गई है, ये तो राइट आंसर है। दूसरा है गंधेली साहवा, ये भी आपका राइट आंसर है, गंधेली साहवा भी राइट आंसर है क्योंकि ये आपके हनुमानगढ़ चूरू के अंदर आती है। उसके बाद गजनेर या पन्नालाल बारूपाल बीकानेर नागौर, ये भी सही है, बीकानेर से नागौर की ओर आती है। अभी जो राजीव गांधी वाली प्रॉब्लम है ये रॉन्ग आंसर है आपका, फोर्थ आंसर है वो रॉन्ग आंसर है, बाकी तो ये सब सही है। राजीव गांधी एक्चुअली क्या है, आपने पढ़ा होगा मल्टीपल रिवर प्रोजेक्ट आपने देखे होंगे राजस्थान के अंदर, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। तो ये जो राजीव गांधी सिद्धमुख नहर परियोजना है, रावी व्यास नदी आपने पढ़ा होगा राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर, तो वहां पे ये यूरोपियन यूनियन, आपने ये प्रश्न भी पढ़ा होगा, आर एस प्री में भी आया हुआ है, यूरोपियन यूनियन से फंडेड ये राजीव गांधी सिद्धमुख नहर प्रोजेक्ट है और ये आपके हनुमानगढ़ गंगानगर वाला एरिया है, वहां की ओर ये है। आपके इसके अंदर जो जैसलमेर लिखा है वो रॉन्ग आंसर है। आप बताइए लगभग कितने लोगों ने सही किया है ये? ये थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है अगर, क्योंकि ये जो राजीव गांधी लिफ्ट तो कहीं है ही नहीं। आप लिफ्ट पढ़ेंगे, गजनेर है, कोलायत है, करणी सिंह लिफ्ट है, आपने इंदिरा गांधी नहर प्रोजेक्ट पढ़ा होगा। राजीव गांधी तो सिद्धमुख नहर परियोजना हनुमानगढ़ चूरू वाली, और वहां पे इसको फंडिंग किया है ईयू से, यूरोपियन यूनियन है उसने यहाँ पे फंडिंग की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है transport in Rajasthan, national highway number 44 passes through which district of Rajasthan? राष्ट्रीय राजमार्ग 44 राजस्थान के किस जिले से होकर गुजरता है? अब जो 44 एनएच है ये बेसिकली जो आपका नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, आपका जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है वहां से कनेक्ट होता है श्रीनगर टू कन्याकुमारी तमिलनाडु, वहां पे। और ये जो आपका कॉरिडोर लगभग यहाँ का जो आपका एरिया आता है आगे वाला धौलपुर, इस धौलपुर से होकर गुजरता है, इसके अंदर आपका धौलपुर होगा, is the right answer. Option number D है is the correct answer of 23 question, transport in Rajasthan particular NH 44। ये पहले आप जानते हैं 3 भी कहा जाता था एनएच इसको, धौलपुर वाला अभी काफ़ी एडेड हो गया, इसकी लेंथ बढ़ गई है, श्रीनगर श्रीनगर से कन्याकुमारी तमिलनाडु तक इसकी लेंथ है। अब ये एन एच फोर्टी फोर है, उत्तर पश्चिम जो गलियारा है नॉर्थ साउथ, वहाँ पे ये धौलपुर के अंदर आता है। एक आपका ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर भी आता है, इसके अंदर आता है एन एच ट्वेंटी सेवन और आपका इधर वाले में N H forty four. Next question है हु कंस्ट्रक्टेड चौरासी खंभों की छतरी इन बूंदी। काफी बेसिक क्वेश्चन है ये, ये आपको पता होगा किसने किया है, और ये आपका इसका राइट आंसर है राव अनिरुद्ध सिंह। इन्होंने बूंदी के अंदर चौरासी खंभों की छतरी, 84 पिलर्स, 84 पिलर्स की इन्होंने यहाँ पे छतरी बनाई थी, क्योंकि इनके जो धाबाई देवा गुर्जर है उनकी स्मृति के अंदर 84, अ, पिलर्स की यहाँ पे छतरी थी। अब आप जो नेक्स्ट आपका जैसे कल का पेपर होता है तो इस छतरी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन कर लीजिएगा, 32 पिलर्स की कहाँ पे, 1 पिलर्स की कहाँ पे। उसके बाद जो, अ, न्याय की छतरी है, आपने देखा होगा हम्मीर सिंह ने बनाई थी इनके पिता जय सिंह की स्मृति के अंदर रणथंभौर। ऐसी कुछ चीज़ें, उड़ाना राजकुमार की छतरी कुंभलगढ़, इन चीज़ों को आप याद रख सकते हैं क्योंकि जो पेपर पैटर्न है वो अलग-अलग शिफ्टों में उसी डिफिकल्टी लेवल को मेंटेन करके बनाया जाता है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन और भी दूसरे आपसे सेम साइमल्टेनियसली पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25। ये वापिस आपसे इंस्क्रिप्शन, यानी जो फर्स्ट टॉपिक अगर हिस्ट्री का किसने क्लियर किया है तो उसके मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ मिलेंगे शिलालेख से संबंधित। ये फिर से वही चीज आ रही है, गोसुंडी शिलालेख किस भाषा में लिपिबद्ध है, in which language is the Ghosundi inscriptions written. पहले तो आप समझिए गोसुंडी शिलालेख आपके अंदर जो नगरी चित्तौड़गढ़ है वहां पे है, ये चित्तौड़ के अंदर ये है। दूसरी बात, इसकी जो लिपि है वो आपकी ब्राह्मी है और इसकी जो भाषा है, लैंग्वेज है, लैंग्वेज आपकी है इसकी है संस्कृत। जो संस्कृत है इसका राइट आंसर है। इसके अंदर जो संकर्षण और वासुदेव की पूजा का उल्लेख मिलता है बेसिकली गोसुंडी शिलालेख के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 26। 26 में आप देखेंगे Oliu is associate with which occasion of Rajasthani folk life. Rajasthan के जो फोक म्यूजिक है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि ओलियू राजस्थान के लोक जीवन के किस अवसर से संबंधित है। बेसिकली ये टोटली अगर जो वेस्टर्न राजस्थान है वहाँ के स्टूडेंट होंगे उन्होंने लगभग इसको सही किया होगा। बेसिकली आर्ट एंड कल्चर के अंदर वेस्टर्न राजस्थान के स्टूडेंट को ज़्यादा हेल्प मिलती है क्योंकि उनके वहाँ पे ये जो राजस्थान का कल्चर है अभी भी काफ़ी एनरिच्ड है। बाकी जगह तो और भी थोड़ा थोड़ा उसमें मॉडिफिका-, मॉडिफिकेशन हो रहा है, अपडेशन आ रहा है, बट वहाँ पे अभी भी लोग संस्कृति से जुड़े हुए हैं और इन चीज़ों से भी एक डेली लाइफ के अंदर अच्छी तरीके से, अ, परिचित हैं। तो आप ये समझ सकते हैं जो ओलियू राजस्थान गीत है उसका आंसर राइट होगा पुत्री विवाह का विदाई गीत, डॉटर्स वेडिंग फेयरवेल सॉन्ग। ये राइट आंसर है इसका, option number B, daughters wedding farewell songs. Next question है, मैंने आपसे कहा था मेवाड़ डायनेस्टी से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आएगा। महाराणा कुंभा नहीं तो अब पूछ लिया है राणा सांगा। आपको समझना है Hurda conference was convened in year, Hurda सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर इसका है 1734। 1734 के अंदर इसका सम्मेलन किया गया था 17 जुलाई 1734 in head chairship of Sawai Jai Singh. Jagat Singh इसके द्वितीय इसके अध्यक्ष बने थे।
और ये क्यों किया था आपने पढ़ा होगा कि मराठा आक्रमणों से या सुरक्षा के लिए सभी राजाओं का एक कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया था, क्योंकि that time Maratha invasion also started और वहाँ पे फाइनलाइज किया गया था कि जो भी यहाँ पे विद्रोही हैं उनको शरण नहीं दी जाएगी, सभी जो राजपूताना के अलग अलग रूलर हैं, राजा हैं, वो एक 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 गठित होकर यूनाइटेड यहाँ पे रहेंगे, किसी को विद्रोही को शरण नहीं देंगे, एक का अपमान सबका अपमान कहा जाएगा। इस प्रकार से हुरडा सम्मेलन हुआ था। हुरडा बेसिकली आपके भीलवाड़ा के अंदर है, बट समहाउ ये कहीं से सक्सेसफुली एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the field of Sitaram Lalas was archaeology and history, Rajasthani language and lexicography, journalism and social reform. जो सीताराम लालस है इनका संबंध कहाँ से है? तो ये जो सीताराम लालस है वो बेसिकली इट्स फ्रॉम जोधपुर, और इनका जो मैक्सिमम काम हुआ था Rajasthani language and lexicography. Option number B is right answer. Rajasthani भाषा एवं कोश रचना, इन्होंने क्या एक तरीके से डिक्शनरी बनाई थी, एनसाइक्लोपीडिया राजस्थान का कह सकते हैं। तो इन्होंने यहाँ का इनका जो कार्य क्षेत्र था वो राजस्थानी लैंग्वेज एंड लेक्सिकोग्राफी था। Option number B is the right answer. Question number 29, मैंने आपसे आपकी नोटबुक के अंदर अभी भी आप देख सकते हैं 30 टू 33 के अराउंड अलग अलग टेम्पल्स लिखवाए थे। उसके अंदर 30 टू 33 के अंदर भी मैंने आपको क्लासीफाइड किया था, स्टार करवाया था कि इसको आप ज़रूर याद रखना, जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं वहीं से क्वेश्चन ये यहाँ पे रिफ्लेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 29, चार चोमा का शिव मंदिर किस जिले में? झालावाड़, बूंदी, कोटा, टोंक। राइट आंसर है इसका कोट कोटा। ये जो कोटा है इसके अंदर चार चोमा का शिव मंदिर है और इसके अंदर चार चोमा मतलब चार साइड इसका फेस है शिव जी का, जिससे आपने देखा होगा पशुपतिनाथ का मंदिर है, इसके अंदर शिव जी के फोर डायरेक्शन के अंदर अलग फेसेस हैं। उसी तरीके से चार चोमा का शिव मंदिर कोटा के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लाइव स्टॉक से है, which breed of sheep in Rajasthan is known as Indian merino? Question number 30, ये सब ने किया होगा सही आंसर क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चन है। राजस्थान की भेड़ की किस नस्ल को भारतीय मेरिनो कहा जाता है? ये काफी बेसिक है, सबने राइट किया हो गया होगा। चौकला, मालपुरी टोंक के अंदर है, मगरा जो अजमेर राजसमंद का एरिया है, पूगल जो बीकानेर का है, तो जो चौकला है, शेखावटी चौकला भी आपने पढ़ा होगा। तो इसे इंडियन मेरिनो, मेरिनो मतलब क्या एक ब्रीड है जिसका वूल काफ़ी एक फाइन लेवल का आता है, तो इसे चौकला कहा गया है। Right answer is A. Question number thirty one, thirty one कह रहा है शोभालाल गुप्त द्वारा किस स्थान पर हरिजन एवं भीलों के विकास हेतु एक आश्रम की स्थापना की गई थी? This question refers to Prajamandal movement. आपने जो प्रजामंडल मूवमेंट पढ़े हैं उसके अंदर स्पेसिफिक डूंगरपुर प्रजामंडल, आपने अगर डूंगरपुर प्रजामंडल ढंग से पढ़ा होगा तो वहां पे शोभालाल गुप्त की बात आती है और इन्होंने सागवाड़ा के अंदर, ऑप्शन नंबर डी, सागवाड़ा के अंदर हरिजन एवं भीलों के विकास हेतु आश्रम की स्थापना की है। Option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन 32 पे बढ़ते हैं। ये वापस राजस्थान ज्योग्राफी का और थोड़ा टफ क्वेश्चन है, अगर जिसने किया होगा वो काफ़ी इसके अंदर थैंकफुल है उन्होंने किया हो। Transverse sand dunes are found in which district of Rajasthan? अनुप्रस्थ बालू का टीले राजस्थान के किस जिलों में मिलते हैं? बालू का टीले आपने समझे, सैंड ड्यून्स डेजर्ट एरिया है जो थार का डेजर्ट है, और हमारा जो वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट है जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर वाले जो एरिया है, हनुमानगढ़, गंगानगर, वहाँ के जो एरिया है वहाँ के अंदर जो सैंड ड्यून्स मिलते हैं उसका टाइप्स है। जैसे आपने ज्योग्राफी के अंदर पढ़ा होगा, पैराबॉलिक होते हैं, ट्रांसवर्स होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल होते हैं। इसके अलग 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 जो टाइप्स हैं उसके बारे में पूछा है कि पर्टिकुलर टाइप्स के लिए कौन से जिले इसके अंदर है। अब यहाँ पे पूछा अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ का मतलब होता है 90 डिग्री, 90 डिग्री समकोण पे बने हुए होते हैं और ये बेसिकली आपके होते हैं बीकानेर गंगानगर वाला जो एरिया है। Option number A is the right answer, Bikaner and Ganganagar. यहाँ पे आपको मिलेंगे ये अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप, सॉरी अनुप्रस्थ बालू का स्तूप है, ये ट्रांसवर्स है, अनुप्रस्थ बालू का स्तूप है। इस तरीके से 90 डिग्री के अंदर ये बने हुए रहते हैं। तो ये आपके बीकानेर गंगानगर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23। इस क्वेश्चन का नेचर आप देखिए, राजस्थान के स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम हो, lower to higher, it's up to R S pre, वहां भी इस ज्वेलरी का क्वेश्चन आता है, ये ऑर्नामेंट का क्वेश्चन आता है कि महिलाओं के जो आभूषण है उससे संबंधित क्वेश्चन रिफ्लेक्ट होता ही है। और ये क्वेश्चन है आज जो पूछा गया है वो है kandora. On which part of female body is kandora ornament worn? कहाँ पे कंदोरा पहना जाता है? तो बेसिकली वेस्ट है, कमर, कमर के अंदर आपको ध्यान रखना है। जिसने इसका बी आंसर राइट किया है उसका करेक्ट आंसर है उस स्टूडेंट का। तो राइट आंसर 33 का है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 34, which period of ruler of Kota is suppose to be excellent period for the Kota school of painting? मैंने आपसे कहा था और अभी आप देखिए विद इन 7 डेज एगो मैंने आपको स्ट्रेटेजाइज बताई थी, एक वीडियो बनाया था स्ट्रेटेजी के लिए आप किस तरीके से लास्ट टाइम 10 डेज के अंदर प्रिपरेशन कैसे करेंगे। उस वीडियो को ओपन करके देखना, वहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको राजस्थान पेंटिंग की फर्स्ट बताया था, वहीं से क्वेश्चन है। और यहाँ पूछा गया है कि कोटा के किस शासक के काल को कोटा स्कूल की चित्रशैली का उत्कृष्ट काल, गोल्डन पीरियड या एक्सीलेंट पीरियड को यहाँ पे बताया जा सकता है। तो इसके राइट आंसर है महाराव उम्मेद सिंह फर्स्ट, कोटा चित्रशैली, वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव, मेवाड़ चित्रशैली का इसके ऊपर इम्पैक्ट, इसके अंदर हंटिंग जो शिकार के चित्र हैं वो उसके अंदर आपको मिलेंगे। और इसका जो मैन है इनका गोल्डन पीरियड रहा था महादेव उम्मेद सिंह। उम्मेद सिंह के समय यहाँ पे भित्ति चित्रण, मिनिएचर पेंटिंग, ये सब मैंने आपको बताया। यहाँ आपके लिए इसका राइट आंसर होगा option number C, Maharao Umaid Singh first.
Next question 35, in which battle did Maharana Sanga defeated Babur's army? Maharana Sanga ने किस युद्ध में बाबर की सेना को पराजित किया? अब इसके अंदर जो बयाना का युद्ध है वो बयाना का युद्ध है 16 फरवरी 1527। इसके अंदर ये बयाना के युद्ध के अंदर बाबर को महाराणा सांगा ने डिफीट किया था। आप समझते खानवा का युद्ध आपने सबने पढ़ा ही होगा। खानवा के युद्ध के अंदर तो महाराणा सांगा की हार हुई थी, बट बयाना का युद्ध हुआ था उस समय महाराणा सांगा ने खान, बाबर को डिफीट किया था। बट बाद में जो ये युद्ध होता है खानवा का, उस समय राणा सांगा ही हार जाते हैं, क्योंकि उस समय बाबर अपनी जो मिलिट्री पावर को अपग्रेड कर देते हैं। आपने पढ़ा होगा इनका एक, एक पर्टिकुलर मिलिट्री टैक्टिस है जिसे कहा जाता है तुगुलमा पद्धति। ये इस तरीके से चीज़ से राणा सांगा वहाँ जीत नहीं पाए। बट बयाना का युद्ध जो 1527 है ये भरतपुर के अंदर आता है और वहाँ पे महाराणा सांगा ने विजय हासिल की थी बाबर पर। राइट आंसर इसका है D, battle of Bayana in 1527। Next question, which of the following fertiliser minerals of Rajasthan? Rajasthan में निम्न में से कौन सा उर्वरक खनिज है? यहाँ पे पूछा गया है फर्टिलाइजर मिनरल्स। एक होते हैं फ्यूल मिनरल्स, अलग अलग पार्टीशन है, क्लासिफिकेशन है मिनरल्स का, metallic, non metallic, fuel minerals and then fertiliser minerals, उसके बाद प्रीशियस स्टोन्स, इस तरीके से क्लासिफिकेशन है। उसमें पूछा गया है उर्वरक खनिज। तो उर्वरक खनिज यहाँ पे सभी है, जिप्सम भी है, रॉक फास्फेट भी है और पायराइट भी है। तो इसका आंसर होगा all of the above, option number D of thirty six question. सभी इसके अंदर सही है। जिप्सम का भी उपयोग होता है, जो सैलिनिटी है यानी अल्कोहल एल्कलिटी है जो सॉइल की, उसको कंट्रोल करने के लिए जिप्सम को यूज होता है। रॉक फास्फेट फॉर फास्फेट के लिए होता है। पायराइट्स का यूज होता है, पायराइट सीकर के सलादीपुर के अंदर इसका प्रोडक्शन होता है। आपने पढ़ा होगा मिनरल्स वाले टॉपिक में। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37, the purpose of Rajasthan public service guarantee act 2011 is. Rajasthan लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 का उद्देश्य क्या है? फर्स्ट है पारदर्शिता लाना, ये तो एक्ट का होगा ही, ट्रांसपेरेंसी लाना, क्योंकि जो लोक सेवक है, पब्लिक सर्वेंट है, उसके अंदर करप्शन को कम करना है, इसलिए ट्रांसपेरेंसी लाना इसका राइट आंसर है। दूसरा है शिकायत निवारण तंत्र उपलब्ध कराना, प्रोवाइडिंग ग्रीवेंसेस रिड्रेसल मैकेनिज्म, ये भी सही है। इसके अंदर आपने पढ़ा होगा अलग अलग पब्लिक, इसके अंदर लोक नियोजन अधिकारी फर्स्ट, फिर सेकंड के पास, फिर थर्ड के पास, इस तरीके से इसके अंदर जो आम आदमी की जो समस्या है उस शिकायत का निवारण किया जाता है, ये भी सही है। सेवा प्राप्ति का अधिकार देना, ये भी सही है कि आपको सर्विस का आपको मिले, प्रोवाइड मिले, इसके लिए आपको राइट्स दिया गया है, ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी, all of above. D option of 37 is correct.
Question number 38, what is the share of Narmada river given to Rajasthan? ये वापस आपका जो मल्टीपर्पस रिवर प्रोजेक्ट है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, वहाँ से संबंधित है। राजस्थान को नर्मदा नदी का कितना हिस्सा प्राप्त होता है? वैसे काफ़ी टफ है, इतना फिगर किसी ने याद नहीं किया होगा, किसी स्टूडेंट ने, जहाँ तक मैं मानता हूँ किसी ने याद किया होगा वो काबिल तारीफ है, बट ये ऐसा फैक्चुअल डेटा याद रखना काफ़ी टफ है। और इसका आपने राइट आंसर इसका कौन सा होगा? Point five zero M F is the right answer, point five zero M F. River आपने पढ़ा होगा नर्मदा रिवर, नर्मदा और ताप्ती आपने अलग पढ़ा होगा जो अरब सागर के अंदर इसका डिस्चार्ज होती है। और ये जो नर्मदा रिवर प्रोजेक्ट है वो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात का एक जॉइंट वेंचर है और राजस्थान को इसके अंदर पॉइंट फाइव जीरो एम एफ का इसके अंदर वाटर सप्लाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which peasant movement were the two farmer Rupaji and Kripaji Dhakad martyred? Rupaji Kripaji Dhakad नामक दो किसान, किसान हैं, वो किस कृषक आंदोलन के दौरान शहीद हुए? आपने पढ़ा होगा बेगू पीजांट मूवमेंट, राम नारायण चौधरी, ट्रेंच आयोग, रूपाजी कृपाजी, ये वहीं से रिलेटेड है बेगू किसान आंदोलन। तो 39 का राइट आंसर होगा option number B. Next question 40, the author of book entitled Bhagat movement. काफी टिपिकल क्वेश्चन है ये, अगर किसी ने राइट किया होगा वो ग्रेट है, उसने इन डेप्थ पढ़ा होगा। आई मीन टू से भगत आंदोलन शीर्षक नाम के से पुस्तक के लेखक कौन से हैं? इसके हैं V K Vashisht, Vijay Kumar Vashisht. Right answer is B, V K Vashisht, Vijay Kumar Vashisht. यानी आप इस टोटल इस पूरे सेगमेंट के अंदर आप देखें तो आप पाएंगे जो कुछ फाइव टू सेवन क्वेश्चन ऐसे अपडेटेड और टिपिकल हैं वो मैक्सिमम स्टूडेंट से हुए नहीं होंगे। जैसे शांता गांधी का संबंध किससे है, भवाई से। उसके बाद आपका यही आ गया कि भगत मूवमेंट की जो बुक है वो बुक के ऑथर कौन है, तो वी के वशिष्ठ। ये शायद ही किसी को पता होगा। जैसे नर्मदा रिवर का जो प्रोजेक्ट का कितना हिस्सा मिल रहा है, पॉइंट फाइव जीरो एम एफ। ऐसे जो क्वेश्चन है वो मैक्सिमम लोगों से इसके अंदर रॉन्ग हुए होंगे, इसलिए इसमें कोई पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि क्वेश्चन हमारे कम हो रहे हैं। आपके गलत होने की प्रॉब्लम वहाँ पे जो क्वेश्चन काफ़ी सिंपल हैं, वन लाइनर हैं, फैक्चुअल हैं, विदाउट एनी कॉन्सेप्चुअल हैं, अगर वो आपने यहाँ पे मिस्टेक की है तो थोड़ा ब्लंडर हो जाता है। तो भी आपको इसके अंदर पैनिक नहीं रहना है, आपको अपनी जो एग्जामिनेशन की फर्दर जो प्रिपरेशन है उसको स्टार्ट करनी है और हमेशा इसको मेंटेन करना है। अब ये कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस के अंदर है वो सबके साथ होती हैं, ऐसा नहीं है कि आपके साथ ही हो रही हैं, बट जो ईजी क्वेश्चन है वो आपके राइट होने चाहिए, वहाँ पे आपको मिस्टेक नहीं होनी चाहिए कि आपका जो उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम की लंबाई को आपको माइनस कर देने आ रहा है, 43 की जगह 42 करके आ रहे हैं, तो वो आपका एक ब्लंडर मिस्टेक मानी जा सकती है। जो इजी क्वेश्चन है जो सब सही करते हैं वो आपको सब करना ही है। अब जो फाइव टू सेवन क्वेश्चन ऐसे हैं जो डिफिकल्ट हैं, अब उस डिफिकल्ट कि लेवल, डिफिकल्टी लेवल ऐसा है कि वो हर सेगमेंट के अंदर, हर शिफ्ट के अंदर उस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, जो आपका कल पेपर होगा वो आप थोड़ा इस बेस पे देखिए, मैकेनिकल के स्टूडेंट के लिए कह रहा हूँ कि क्या चीज़ें इसके लेवल में पूछी गई हैं और किस तरीके की चीज़ें नेक्स्ट डे इसके लेवल में इक्विवेलेंट क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि डिफिकल्टी लेवल सब शिफ्टों का एक जैसा मेंटेन करके एग्जामिनर चलाते हैं। तो मैं समझता हूँ इस फोर्टी क्वेश्चन की सीरीज़ के अंदर ये आपकी जो आंसर की है उसके साथ आप मैच कीजिए, आप देखिए आपका स्कोर बोर्ड कितना बैठता है, कितना स्कोर आपका चल रहा है, और साथ में टेक्निकल का भी देखिए कितना बैठता है। वैसे आपका सिलेक्शन होने का चांसेस है अगर आपने ऑनलाइन सीरीज़ जो है, टेस्ट सीरीज़ है, B C T Q, offline classes perfectly यहाँ पे ज्वाइन की है और आपने मेहनत की है। बेसिकली सभी सिलेक्शन का मेन इसके अंदर फाउंडेशन होता है आपकी मेहनत, आपका कितना इसके अंदर हार्ड वर्क लगता है, यही हार्ड वर्क बाद में जाके आपको रिवार्ड करता है सिलेक्शन के तौर पे। So best of luck for our student, और कॉन्ग्रेचुलेशन भी कह रहा हूँ जिसका सिलेक्शन होना है उसके लिए। वैसे मैक्सिमम स्टूडेंट का होगा सिलेक्शन, थोड़ा आप फेथ रखिए खुद पे और ट्राई कीजिए। सो थैंक्स, ये क्वेश्चन सीरीज अपने यहाँ पे समाप्त होती है, सेशन को फिनिश करते हैं। Okay, thank you.